कहीं लोग मुझसे मुझसे पूछते हैं कि सर वाट इस दा हाउ सम पीपल बिकम टॉपर एंड सम पीपल पीपल बिकम आवरेज होल दा लाइफ ठीक न देखे एक एक जो पैटर्ण है ना पैटर्ण और एक्सेप्शन का मीनिंग समझी है हम लोगके आपने वह क्या है कि अपने हिसाप से चीजों को जानने की कोशिश करते हैं पैटर्ण इस वहाट 99% फोलोस ना एक्सप्शन लाट 1% फोलोब इंटर में फिर फीर के लैएँ पैटर्ण ईस ओट जानरली हैपनेließen generally generally जो होता है right and exception is what that rarely happens so मैं अक्षर करके हर साल एक चीज़ देखता हूँ कुछ students ऐसे होता है कुछ students जो ना जो सही में उनका जो एक तरीके से the act they do act they do ठीक न does not depend on mood ठीक न कुछ students मैं जानता हूँ हर साल मिलते है मेरे को ऐसे और यही वो लोग है जो 100 out of 100 99, 95, 98 97, 92, 93 बदब इच शोज दा कि यार वो ना मूड से पढ़ाई नहीं करते हैं है ना क्योंकि जब भी आप पढ़ने बैठते हो ना उस टैम पे 1000 रिजन्स होते हैं ना पढ़ने के और सिर्फ एक रिजन होता पढ़ने का ठीक ना जनरली स्टुडेंट्स इन 1000 रिजन्स के ट्रैप में आ जाते हैं मैं आप सभी लोगों को ये बोल रहा हूँ जो इस वीडियो की रिकॉर्डिंग देखेंगे मेरे भाई मन से पढ़ना बंद कर दो मन लगा के नहीं क्योंकि फिर तुम मन के गुलाम हो जाओगे जिस दिन मन नहीं करेगा उस दिन नहीं पढ़ोगे बुद्धी से पढ़ना शुरू कर दो बुद्धी से ठीक ना मन और बुद्धी ठीक है इसकी नहीं सुननी है इसकी सुननी है ठीक है भाई मन इतनी गंदी चीज़ है कि तुम नौईडा में बैटे ओ तुम्हारा मन कर रहा है याइँ इमाचल चलते हुए ने ठंडडि माचन चलते हैं पहोंच पहुंचय तो ओ आफ्स काम भी नहीं कर रहा हुं है न मतलब इसको कभी भी शान्ती की नहीं यहीं कभी भी शान्त नहीं इसन, जोकिंग मंगी तो इसलिए स्टूडेंट्स में आपको कहता हूं कि मन से पढ़ना बंद कर दो डिसिप्लीन से पढ़ना